Hello friend, नमस्कार। गवर्नमेंट ने एक ही आधार कार्ड को लेकर न्यू अपडेट लाया है, जिसमें आप सभी लोगों को जो भी दिक्कत एंड परेशानी हो रही थी आधार के लेकर के, सभी की प्रॉब्लम यहाँ पर अब तीस सितंबर तक सॉल्व कर दिया जाएगा। जिसमें आप देख सकते हैं राज्य में सात हज़ार डाकिया घर घर जा कर के बनाएंगे बच्चों का आधार कार्ड और साथ में ही घर बैठे आप मोबाइल नंबर और पता भी अपडेट करा पाएंगे। तो इसका मैं संपूर्ण जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूं, तो वीडियो को बिना स्किप भी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। किस तरह से हमें इसके लिए अप्लाई करना है, जिससे जो है डाकिया आपके घर आकर के बच्चों का Aadhaar card and mobile and पता आपको यहाँ से बदल कर जाएंगे। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर हम इसको जूम करके आपको दिखला देते हैं। देख सकते हैं राज्य के सात हज़ार डाकिया जो है घर घर जा कर के बनाएंगे बच्चों का आधार कार्ड, जिसमें यहाँ पर साथ में देख सकते हैं घर बैठे मोबाइल नंबर और पता भी अपडेट होगा। डाकिया से मोबाइल नंबर और घर का पता भी बैठे ही लोग अपडेट करा सकेंगे। इसकी भी सुविधा अब डाकिया विभाग को दे दिया गया है। इसके लिए अब डाक विभाग जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं राज्य की सात हज़ार डाकिया जो घर घर जाकर के बच्चों का आधार कार्ड बनाएंगे। यानी आप यहाँ पर जीरो से पाँच वर्ष का जो बच्चों का आधार कार्ड बनता है, अब आप उसको भी यहाँ से ऑनलाइन आप मोबाइल के थ्रू जो है लैपटॉप या मोबाइल से भी आप यहाँ से ऑनलाइन कर देंगे और आपके घर आकर के आपके बच्चों का आधार कार्ड बनाकर जाएंगे। जिस डाकिया को आधार कार्ड बनाने का प्रशिक्षण दिया जा रहा है, प्रशिक्षण के बाद डाकिया का चयन लिखित परीक्षा से होगा। परीक्षा में पास होने डाकियों को ऑथेंटिकेशन यानी नंबर मिलेगा, जिसके लिए वह डाकिया विभाग ने ऑथेंटिकेशन नंबर मिलेगा। इसके लिए डाकिया विभाग ने यूआईडी से अगले 40 दिनों के लिए तीन लिस्ट बुक की है। पाँच साल तक के 10 लाख बच्चों का आधार कार्ड बनाने का लक्ष्य है। इसके लिए डाक विभाग विशेष तैयारी कर रहा है। डाक विभाग की मानो तो पाँच साल तक एक लाख साठ हजार बच्चों का ही अभी तक आधार कार्ड बना है। इसमें आप देख सकते हैं किस तरह से हमें इसको अप्लाई करना है। आप मोबाइल से बड़ी आसानी से कर पाएंगे। तो इसके लिए हमें कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है। अपने मोबाइल में गूगल या क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने के बाद हमें यहाँ पर न्यू टैब ले लेना है। न्यू टैब में यहाँ पर हमें सर्च कर देना है। यहाँ पर C C C space C E P T आपको यहाँ से सर्च कर देना है। जैसे आप इस तरह से सर्च कर देंगे, अब आपको फर्स्ट में ही लिंक दिखाई देगी। यहाँ पर इंडिया पोस्ट सर्विस रिक्वेस्ट का, आपको इसी लिंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से अगर प्रॉब्लम आ रही है तो आप एडवांस पे क्लिक करके फिर से करेंगे तो आज ओपन हो जाएगा। अब हमें पेज को स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है। यहाँ पर हमें name, address, pin code, email ID, mobile number और यहाँ पे सर्विस में हमें आधार को सेलेक्ट कर लेना है, आईपीबी आधार सर्विस। और यहाँ पर जो है सेलेक्ट सब कैटेगरी में यहाँ आ जाना है। यहाँ पर हमें देख लेना है जीरो से पाँच ईयर बच्चे के लिए हम रिक्वेस्ट डालने वाले हैं या अपने आधार कार्ड में mobile number and address update करने वाले हैं। तो इस हिसाब से आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और रिक्वेस्ट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। डिटेल्स फिलअप करने के बाद हमें रिक्वेस्ट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
जैसे आप रिक्वेस्ट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपके जो मोबाइल नंबर दिए हैं उस पर एक ओटीपी जाएगी। उस ओटीपी को हमें यहाँ पर फिलअप कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं इंटर ओटीपी रिसीव। अगर आपको ओटीपी नहीं मिल रही है तो आपको रिसेंट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। तो ओटीपी यहाँ पर आ चुकी है, ओटीपी को यहाँ पर हमें फिलअप कर देना है। ओटीपी डाल देना है। जैसे आप यहाँ पर ओटीपी डाल देंगे, अब यहाँ पर नीचे देखने के मिलेगा कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट की ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं रिक्वेस्ट सबमिट सक्सेसफुल और यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट रेफरेंस नंबर दिया गया है, आपको इसको स्क्रीनशॉट या नोट कर लेना है। अब यहाँ पर click to track your request के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको इंटर योर मोबाइल नंबर या रिक्वेस्ट नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे या रिक्वेस्ट नंबर आप यहाँ पर हमने कॉपी किया था, इसको हमने यहाँ पर फिलअप कर दिए हैं और फिर डिटेल के ऑप्शन पे इस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर देंगे, आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आप यहाँ पर डालेंगे एड्रेस आपको इस तरह से देखने के लिए मिल जाएगा। आपका स्टेटस जो रहेगा पेंडिंग है तो आपके यहाँ पर पेंडिंग देखने के लिए मिल जाएगा। आप इसी तरह से आपने जो है जो भी रिक्वेस्ट यहाँ पर सबमिट करेंगे आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पर जो है यहाँ पर देख सकते हैं कमेंट, यहाँ पर अगर वो प्रश्न आपके यहाँ आता है तो यहाँ पर आपको सक्सेस या रिजेक्टेड का ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप बड़ी आसानी से घर बैठे ही मोबाइल नंबर में डेट ऑफ बर्थ, आप घर बैठे मोबाइल नंबर में मोबाइल नंबर या एड्रेस को अपडेट कर पाएंगे। जीरो से पाँच वर्ष के बच्चों का घर बैठे ही आप यहाँ से रिक्वेस्ट डाल के और आधार कार्ड को बनवा सकते हैं। तो हम आशा करते हैं कि हमारी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं फिर और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय, जय हिंद।